तो हे एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब मंच संध्या कंप्यूटर क्लासेस। मैं श्रवण कुमार एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। मेरे विद्यार्थियों, आप सभी का RSCIT exam खत्म हो चुका है, यानी कि 22 मई मुख्य परीक्षा आपकी समाप्त हो चुकी है। अब आप सभी के लिए जो Answer key वैसे सर ने डाल दी थी उसमें दो तीन आपको कमी देखने को मिली, यानी एक आध क्वेश्चन में आपको कमी देखने को मिली, लेकिन मेरी जो है मेरे सभी विद्यार्थियों के साथ में वार्तालाप करनी जरूरी थी, इसलिए Answer key आप सभी के समक्ष लेके आया हूँ। मेरे विद्यार्थियों, अगर क्वेश्चन पेपर की बात करें तो सारे के सारे क्वेश्चन काफ़ी इजी थे, मात्र आपको चार चार क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेंगे जो आपको थोड़ी सी एग्जाम के अंदर हलचल करने पे मजबूर आपको किए होंगे। यानी कि अगर वो चार क्वेश्चन भी आपके गलत हो जाते थे तो भी मेरे विद्यार्थियों 90 तो कम से कम बनने ही थे, है ना, तो भी कम से कम आप विद्यार्थियों के 90 तो बनने ही थे। खैर कोई बात नहीं, अगर नहीं भी बने हैं तो मेरे विद्यार्थियों नॉलेज आप सभी का इस बार काफ़ी शानदार रहने वाला है। अब देखिएगा इस आप वीडियो के अंदर आप सभी एंड तक जानना, क्योंकि मैं आपको सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर करने वाला हूं। यानी कि एग्जाम में जो है आपको 2 से 3 प्रश्नों के बोनस अंक मिल सकते हैं, वो भी सारी की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के एंड में देने वाला हूं। यानी 2 से 3 प्रश्नों के बोनस अंक आपको दे सकता है, वो कहाँ पे देगा ये सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर अपन लगाना चाहे तो बोनस मिल सकता है ना विद्यार्थियों। और आगे आप बात सुने कि यानी कि काफ़ी सारे चैनल जो आपको अलग-अलग आपको आंसर दे रहे होंगे विद प्रूफ के साथ लेके आया हूं मेरे विद्यार्थियों। जो भी आंसर संध्या कंप्यूटर बता रहा है बिल्कुल सटीक है, विश्वास कर लीजिएगा। अगर नहीं भी करोगे तो अभी आपको विश्वास के साथ मैं बताने वाला हूं, यानी विद प्रूफ के साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन, कौन से एक प्रश्न का क्या आंसर है और क्यों है, है ना। अब देखो ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न है ये वाला है ना, आपसे बोला क्या है कि इंकजेट प्रिंटर या बैंड प्रिंटर, कौन कौन से इंकजेट प्रिंटर्स या बैंड प्रिंट, प्रिंटर को वर्गीकृत किया जाता है। अब मेरे विद्यार्थियों इसका जो करेक्ट आंसर है आपका कौन सा हो जाता है, इंक प्रिंटर हो जाता है। कौन सा प्रिंटर, इंक प्रिंटर। अब कई सारे जो हैं आपको लाइन प्रिंटर बता रहे हैं, लेकिन मेरे विद्यार्थियों याद रखें कि लाइन में आपके कौन कौन से होते हैं, चैन प्रिंटर होता है, ड्रम प्रिंटर होता है और आपका चैन है, लाइन है, एक आपका लाइन प्रिंटर होता है। तो ये तीनों होते हैं, बाकी लाइन में नहीं होते। अब देखो यहाँ से आपको इंक जेट, मैंने बोला था ना कि इंक जेट का संबंध, इंक जेट मतलब इंक का स्प्रे करने वाले है ना, तो यहाँ से जो करेक्ट आंसर आपका इंक प्रिंटर होता है। क्यों होता है ये सारा का सारा प्रूफ मैं आपको आगे देने वाला हूँ। देखिए ये क्वेश्चन भी मैं बार बार बोलता था कि इंक जेट का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, या तो लेजर का पूछे या थर्मल का पूछे, इंक जेट आपसे पूछ लिया है ना। आगे बढ़ते हैं कि कौन से सेकेंडरी मेमोरी का प्रकार नहीं है। मेरे विद्यार्थियों बार बार आपसे बोला था कि आपकी जो है मेमोरी तीन प्रकार की, कौन कौन सी, कैश मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी। जो आपकी प्राइमरी मेमोरी है ना वो कौन कौन से होते हैं, रैम और रोम।
है ना, रैम और रोम होती है। तो ऑप्शन जो सी आपको दिख रहा है यहाँ से आपका रैम और रोम आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। देखो स्टेट ड्राइव है, हार्ड डिस्क है, यूएसबी ड्राइव, पेन ड्राइव है, ये तो आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, बाकी जो रैम है आपकी प्राइमरी मेमोरी हो जाती है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी मुख्य मेमोरी के रूप में आ, रूप से गति के मामले में कैश मेमोरी के समान होती है, है ना। अब ठीक है, मुख्य मेमोरी मुख्य रूप से गति के मामले में निम्न में से कौन सी मेमोरी मुख्य रूप से गति के मामले में कैश मेमोरी के समान होती है? तो मेरे विद्यार्थी जो आपकी रैम है ना, रैम आपकी प्राइमरी मेमोरी होती है। रैम में मैंने आपको दो मेमोरी बताई थी, कौन कौन सी, डी रैम और एस रैम। अब जो डी रैम है ना ये तो नहीं होती है, लेकिन जो एस रैम है ना ये मेरे विद्यार्थी किसके तरह काम करती हैं, आपकी कैश मेमोरी के तरह ही काम करती हैं। तो विद्यार्थी यहाँ से याद रखना, भले ही आपको कोई भी चैनल कोई भी आंसर बता रहा है, लेकिन इस का जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाता है, एस रैम हो जाता है। आप गूगल कर सकते हैं, ये क्वेश्चन आपको मिल जाएगा वहां पे भी, हालांकि आउट ऑफ सिलेबस है मेरे विद्यार्थियों, ऐसे क्वेश्चन एक्सपेक्ट नहीं किए जा सकते हैं आरएससीआईटी एग्जामिनर से, बाकी फिर भी आपको दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर जिसने भी यहाँ से क्या किया है, एस रैम किया है, सारे के सारे विद्यार्थी इस बार करेक्ट रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि वेब ब्राउजर क्या है। तो मेरे विद्यार्थी ये तो बार बार बोला था ना कि वेब ब्राउजर के नाम भी बोले थे, तो आपके वेब ब्राउजर से दो क्वेश्चन आ गए ना। ऐसा बोला भी था कि एक सॉफ्टवेयर होता है जो आपके डब्ल्यू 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 साइटों को अनुमति प्रदान करता है। ये बोला था ना कि साइट पे पहुंचने के लिए, यानी किसी भी वेबसाइट तक पहुंचने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ये बोला था मैंने आप सभी से। तो ऑप्शन डी जो आपको दिख रहा है यहाँ से करेक्ट हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि इंटरनेट सर्च इंजन का एक उदाहरण कौन सा है। विद्यार्थी कितनी बार बोला था कि गूगल, याहू, बिंग, इन तीनों में से आपको कोई भी एग्जाम में देखने को मिल सकता है। तो आपको जो याहू मिला है ना, ये मेरे विद्यार्थी क्या हो जाता है, सर्च इंजन हो जाता है। जो विद्यार्थी मेरे से रेगुलर जुड़े थे ना भाई, आप सभी लोग कमेंट करना, नरेंद्र सिंह, कोमल सैनी, पूजा सैनी, आपकी कविता सैनी, है ना, ये जितने भी विद्यार्थी हैं, रॉकी करके हैं, नंदू आपने बता दिए, आपके लगभग मेरे ख्याल से ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं नंदू के, ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन, है ना, तो चौपन यानी चौरासी परसेंट आपके बनने वाले हैं। और भी जितने भी विद्यार्थी मेरे से रेगुलर थे, आप सभी लोग जो है आ, मुझे जो है अपने नंबर और अपना नाम है जो कमेंट बॉक्स में पिन करना, उसके बाद में जो मैं अगला एक वीडियो आपके साथ में लेके आने वाला हूँ, आप सभी के साथ में मैं इंटरेक्ट करने वाला हूँ। आगे का जो क्वेश्चन था ना कि ईमेल भेजने के लिए निम्नलिखित में से क्या अनिवार्य है। मेरे विद्यार्थी देखिएगा कि आपको अगर यहाँ से पता नहीं चलता ना, तो देखो ईमेल को भेजने के लिए, ईमेल जब भेजी जाती है तो अपन टू में क्या लिखते हैं, जिसको भेजना है उसके ही तो एड्रेस लिखते हैं ना, तो सेंडर का मेल आईडी लिखी जाती है मेरे फ्रेंड्स। जिसने प्रेषक मेल आईडी की है वो बिल्कुल करेक्ट है। अगर हिंदी में समझ में नहीं आए तो इंग्लिश में देखने का है ना। आगे क्वेश्चन आपसे मैंने बार बार बोला था हेडर और फुटर, हेडर और फुटर दस्तावेज की दिखावट सुधारने के लिए होते कहाँ से हैं, तो इंसर्ट टैब से इनको लगाया जाता है और क्वेश्चन आपको देखने को मिल गया है ना विद्यार्थियों। आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, इस क्वेश्चन में आपको आधे चैनल क्या कर रहे होंगे, कुछ भी आंसर दे रहे होंगे, लेकिन मैं विद प्रूफ के साथ में आपसे बात करूंगा, है ना। निम्न में से कौन सा ई वॉलेट का वैध उदाहरण है। अब देखिएगा यहाँ से जो है ना आधे आपको क्या बता रहे होंगे, हालांकि राइट आंसर इसका क्या है, पेटीएम है। विद्यार्थियों क्या पहले ही बता रहा हूँ, राइट आंसर आपका क्या है, पेटीएम है। लेकिन आपको जो है आधे चैनल मैंने देखे हैं, मैंने भी व्यू किया है भाई, तो आपको बता रहे होंगे ड्रॉप बॉक्स। क्या बता रहे होंगे, ड्रॉप बॉक्स आपको बता रहे होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि विद्यार्थियों ड्रॉप बॉक्स नहीं होगा, क्योंकि ड्रॉप बॉक्स में अगर वो देता ना तो वर्ड की स्पेलिंग आपको क्या देता, ये वाली देता है ना। यहाँ पे लिख रहा हूँ ये वाली आपको स्पेलिंग देता वर्ड में, है ना। लेकिन आपसे क्या बोला है, वॉलेट, और वॉलेट का मतलब क्या होता है, पर्स, और कैसा है, ई, है ना। तो आपका कौन सा होता है, पेटीएम ही यहाँ से करेक्ट आंसर होगा। जिसने भी पेटीएम किया है भाई आप बिल्कुल करेक्ट हैं। आगे की ओर बढ़ते हैं। मैंने ई मित्रा आपसे पूछा था कि किस प्रकार का ई गवर्नेंस है, और देखिएगा हालांकि ऐसा एस्पेक्ट नहीं था, बाकी आप सभी को अच्छे से पता है कि ई का मीन्स इलेक्ट्रॉनिक होता है, आ, मिंत्रा आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाता है, इलेक्ट्रॉनिक मित्रा, है ना, इलेक्ट्रॉनिक मित्रा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि Microsoft office office picture manager क्या है। विद्यार्थी जल्दी से जल्दी आप सभी लोगों ने इसमें क्या किया है, मैंने आपको बार बार बोला था कि मूल तस्वीर प्रबंधन सॉफ्टवेयर। अब आधे जो चैनल है आपको क्या बता रहे हैं पता है, ये वाला कि एक आवेदक जो स्कैन किए गए दस्तावेज को संपादित करने में सहायता करते हैं, लेकिन विद्यार्थी गलत हैं। इसका राइट आंसर क्या है, मूल तस्वीर प्रबंधन सॉफ्टवेयर है। मैं आपको विथ प्रूफ के साथ में ये जो भी मैं बता रहा हूँ ना सारे के सारे आपको एंड में, वीडियो के एंड में प्रूफ देने वाला हूँ। अगला क्वेश्चन तो ईजी था, बार बार मैंने बताया था कि नीचे दिए गए स्क्रीन लॉक में से कौन सा एंड्रॉइड डिवाइस पे उपलब्ध नहीं हो, होता है, तो आपके सारे के सारे होते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं कि खाली जगह के जरिए आप वर्तमान डॉक्यूमेंट में किसी लोकेशन से दूसरे वेबसाइट को लिंक जोड़ सकते हैं। तो मेरे विद्यार्थी जो है बार बार बताया था आपको हाइपर लिंक, इसका शॉर्टकट भी मैंने आपको बताया था अगर याद है तो, कंट्रोल के साथ में के, है ना। आगे बढ़ते हैं कि किसी सेल एंट्री के लिए दिया गया कमेंट स्क्रीन पर क्या दिखाता है। किसी सेल एंट्री के लिए दिया गया कमेंट स्क्रीन पे क्या दिखाता है, तो मेरे विद्यार्थी कमेंट यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, कमेंट आपका यहाँ से बिल्कुल ही करेक्ट आंसर होगा। आगे की ओर बढ़ते हैं कि प्रेजेंटेशन में विद्यमान सभी स्लाइडों का एक जैसा प्रदर्शन चाहने के लिए आप निम्न में से क्या उपयोग करेंगे? तो बार बार मैंने बोला था कि राइट आंसर क्या होगा विद्यार्थी, प्रेजेंटेशन डिजाइन टेम्पलेट होगा। ये क्वेश्चन तो सारे के सारे मैराथन से है ना। अगला क्वेश्चन है कि इंस्टॉल्ड प्रोग्राम को अनइंस्टॉल्ड कर सकते हैं, तो मेरे विद्यार्थी सेटिंग ऐप से भी हो सकता है, कंट्रोल पैनल से भी हो सकता है और दोनों से भी हो सकता है। तो फिर उपरोक्त सभी ही करेंगे ना, क्योंकि ये सारे के सारे करेक्ट हैं, भले दोनों बोलूँ या ए व बी बोलूँ, है ना। तो यानी यहाँ से क्या हो जाएगा, उपयुक्त सभी। आगे की ओर बढ़ते हैं कि ईमेल पते को ध्यान में रखते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो मेरे विद्यार्थियों आपसे बोला था ना कि आपको ईमेल का या तो एग्जाम्पल देगा या फिर आपसे पूछेगा, या फिर आपसे पूछेगा। अब देखो यहाँ से जो है आप याद रखना कि ईमेल में क्या होता है कि आपको एट the rate का सिंबल भी दिखना चाहिए, कभी भी आपको खाली स्थान भी नहीं दिखना चाहिए, यानी स्पेस भी नहीं दिखना चाहिए। तो ए व बी दोनों आपका यहाँ से करेक्ट हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि दस्तावेज को सेव करते समय सेव और सेव एज में क्या अंतर होता है। तो मैंने बोला था कि सेव का मतलब पहली बार सेव करना और सेव एज का मतलब उसी फाइल का नाम बदल के वापस सेव करना। तो मेरे विद्यार्थी जो आपको दिख रहा है ना, ए बी व सी दोनों आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। ये तो सारे के सारे आपकी क्लास से ही क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन कितनी बार करवाया था कि पावर पॉइंट में प्रदर्शन में कौन सा फाइल प्रारूप जोड़ा जा सकता है। मेरा क्वेश्चन क्या था, कौन सा जोड़ा जा सकता है, मैं आपको बताता JPG, GIF, WAV। आपसे पूछा है कौन सा नहीं जोड़ा जा सकता, तो भाई बचता एक ही तो है, कौन सा, डॉट एच टी एम है ना, ये वाला करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन भी बार बार करवाया था कि कौन सी कुंजियों के संयोजन से पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण में नई स्लाइड को जोड़ा जा सकता है। मैंने बोला था कि आपको नई स्लाइड जोड़ने के लिए पावर पॉइंट के अंदर याद रखनी है शॉर्टकट कौन सी, कंट्रोल के साथ में एम। मैं जब भी ये शॉर्टकट आती थी तो ये बात भी मैं आपको बोलता था, यानी कि ऑप्शन जो आपको सी दिख रहा है ना विद्यार्थी, यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं, जीआई का पूरा नाम मैंने बोला था बार बार आपसे कि या तो जीआई का उदाहरण पूछेगा या फिर आपको पूरा नाम पूछेगा, है ना। तो यहाँ से ग्राफिकल यूजर इंटरफेस आपको ऑप्शन सी दिख रहा है, बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे की ओर बढ़ते हैं, इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है। वेब ब्राउजर के सारे के सारे नाम लेता था ना कि Internet Explorer, Mozilla Firefox, Microsoft Edge, Safari, Google Chrome, है ना। तो ये सारे के सारे आपकी क्या है, वेब ब्राउजर है। आगे की ओर ये क्वेश्चन जो है आपको आउट ऑफ सिलेबस है, यानी कि अगर एग्जामिनर को अपन बोले, अगर अपन जो है मेल करे तो यहाँ से दो नंबर हम, हमें मिल सकते हैं ना, यानी ये आउट ऑफ सिलेबस है, आपकी सिलेबस से पूरी तरह से बाहर है, इसीलिए मैंने ये आपको प्रैक्टिस नहीं करवाई थी, है ना। मेरे विद्यार्थी सभी लोग हैं जो ध्यान देना, ये जो है आपके आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है ड्यूल इन लाइन मेमोरी मॉड्यूल हो जाता है। कौन सा? Dual in line memory module आपका हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि इनमें से कौन सा इनपुट आउटपुट युक्ति नहीं है। तो विद्यार्थी इनपुट आउटपुट तो आपको सारे के सारे करवाए थे ना। देखो स्पीकर आउटपुट होता है, प्लॉटर आपका आउटपुट होता है, मॉनिटर आपका आउटपुट होता है, लेकिन जो ए एल यू है ना, ये तो मैंने बोला था कि सी पी यू का एक पार्ट होता है जिसका पूरा नाम अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है, और ये क्या करता है, अंक गणित एवं तार्किक गणना करता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाता है। ये जो आपकी शॉर्टकट है, हालांकि मैं पिछले विद्यार्थियों को बार बार करवाता था, लेकिन सॉरी भाई इस बार आपको नहीं करवाई। हालांकि ये क्वेश्चन मैं चाहूँ तो आपको करवा सकता था, लेकिन मेरे से ये पीडीएफ में इस बार रह गया है ना। कि विंडोज़ में किसी फाइल या फोल्डर को हमेशा के लिए मिटाने के लिए आपको शिफ्ट के साथ में डिलीट करना होता है। किसके साथ में? शिफ्ट के साथ में डिलीट से आपका परमानेंट रूप से आपका डिलीट हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि टिम बर्नर्स ली के द्वारा दी गई अवधारणा कौन सी है। तो मेरे विद्यार्थियों आपको जो है यहाँ से डब्ल्यू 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 आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है, है ना। डब्ल्यू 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 यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से भारतीय सुपर कंप्यूटर का उदाहरण नहीं है। मेरा क्वेश्चन ये था कि आपसे बोलेगा कि सुपर कंप्यूटर के उदाहरण कौन से हैं, तो आपसे तो भाई अलग ही पूछ लिया है ना कि कौन सा नहीं है। तो आप अगर थोड़ा सा भी माइंड लगाते ना कि परम तो मैंने बोला ही है, परम तो आप सभी को बोला था, आप सभी को पता है, और बाकी के नाम भी मैंने बोले थे, फुजिस्टू है, आई बी एम सिकायू है, ये बोले थे, तो ये नाम आपको नहीं है। एक नाम अनुराग दिख रहा है, तो भाई अनुराग इंडिया का ही नाम है ना, तो यहाँ से आप कर सकते थे। लेकिन जो ए एस फोर हंड्रेड है ये आपका नहीं है। अगर हम चाहे तो इसकी भी क्या कर सकते हैं, आपको नंबर दिलवा सकते हैं, अगर हम मैं आगे कोशिश करें तो, है ना। अगर नहीं करेंगे तो भाई कुछ भी होने वाला नहीं है। अगर आप स्टूडेंट जो है हमारा साथ दे तो यानी कि ये भी आपके RSCIT बुक में ऐसा कोई कहीं पे भी जिक्र नहीं है। आप प्रत्येक लाइन को देख लो, इस वर्ड का कहीं पे भी जिक्र आपको नहीं दिया गया है। तो यानी कि जब आपके बुक्स के अंदर नहीं है, इसका मतलब आउट ऑफ सिलेबस है, है ना। यानी कि अगर बुक्स के अंदर होता तो ही अपन बात करते ना, अगर फिर भी नहीं है तो आप सभी विद्यार्थियों ने मेरे ख्याल से यही किया होगा, क्योंकि नाम अलग आपको यही दिख रहा था, भाई थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाने की ज़रूरत थी। देखो पेपर के अंदर मैं खुद मान रहा हूँ कि 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे थे जो इस बार वाकई में कमाल कर दिया इस क्वेश्चन ने। हालांकि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि RSCIT जैसे एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन फिर भी मिले हैं, कोई बात नहीं। खैर हमेशा तो नहीं मिलते हैं, इस बार आगे से हम क्या कर रहेंगे, अवेयर रहेंगे कि आपको इसी इस, इस टाइप की भी प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी। आगे क्वेश्चन है कि साटा का विस्तारित रूप, मेरे फ्रेंड साटा आपकी केबल कनेक्टिविटी होती है, आप सभी को पता रखना है। अब देखो आधे चैनल आपको क्या कर रहे हैं, इसका राइट आंसर आपको अलग बता रहे हैं, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है ना, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट होता है। कौन सा? सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अब देखो किसी ने अगर यहाँ से एडवांसमेंट किया है ना, मेरे विद्यार्थियों एक मिनट, यहाँ से हिंदी को छोड़ो आप, ये देखो परीक्षा में जब भी आपका क्वेश्चन आएगा हिंदी को वरीयता नहीं देके इंग्लिश को वरीयता देगा। अब देखो इंग्लिश से आप सभी के अगर किसी विद्यार्थी ने ये ऑप्शन किया है ना तो भाई आप गलत है, पहले ही बता रहा हूँ। इससे जो आपका करेक्ट आंसर है कौन सा हो जाएगा, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। भले ही यहाँ पे आपका अलग लिखा है लेकिन यहाँ पे जब ऑप्शन ए में आप देखोगे तो आपको एडवांसमेंट दिखेगा, लेकिन मेंट नहीं होता है, आप खुद गूगल करके देख लेना। इसका जो करेक्ट आंसर है सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट आपका होता है। आगे की ओर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि कर्सर के बाईं ओर किसी अक्षर को मिटाने के लिए बार बार बोला था बी से किसको कनेक्ट करना, बैक स्पेस को कनेक्ट करना है ना। आगे की ओर बढ़ते हैं कि एक्स, एम एस एक्सेल प्रोग्राम में खानों की चौड़ाई और पंक्ति की लंबाई किस में मापी जाती है, तो विद्यार्थी सेंटीमीटर में आपकी मापी जाती है। ये दो से तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो भाई मैंने नहीं करवाए, बाकी तो सारे के सारे आपको करवाए हुए क्वेश्चन ही हैं, है ना। तो अगला क्वेश्चन है कि जब आप होम टैब पर फॉर्मेट पेंटर आइकन पर क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं उस माउस जैसा पॉइंटर बन जाता है। तो बार बार ये क्वेश्चन करवाया था, पेंट ब्रश यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि निम्न में से किस प्रकार के साइबर अटैक के द्वारा आपको चाही गई वेबसाइट की जगह किसी अन्य वेबसाइट पर ही ले जाया जाता है, तो मेरे विद्यार्थियों डीएनएस पॉइजनिंग यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको बार बार करवाया था मैंने मैराथन क्लास के अंदर भी। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर अनुप्रयोग में कार्य पुस्तिका मूल रूप से किससे संबंधित होती है, क्या बोला है, वर्कबुक। और वर्कबुक मैंने आपको सभी को बोला था कि एक्सेल से संबंधित होती है। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर सिस्टम का एक हिस्सा जिसमें कंप्यूटर के निर्देश डेटा होते हैं, निर्देशों पर डेटा होता है, तो मेरे फ्रेंड्स आपका क्या कहलाता है, सॉफ्टवेयर कहलाता है। क्या कहलाता है, सॉफ्टवेयर कहलाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि किसी भी कंप्यूटर में क्रिटिकल प्रोसेसिंग कंपोनेंट कौन सा है, तो मेरे विद्यार्थियों माउस होगा नहीं, कीबोर्ड भी होगा नहीं, डीवीडी भी होगा नहीं, और जो है मेमोरी डिवाइस आपको दिख रही है ना, ये आपकी प्रोसेसिंग का हिस्सा होती है। यानी कि आप जब सीपीयू के पार्ट देखोगे तो एएलयू आपको दिखता है, सीयू आपको दिखता है, एमयू आपको दिखता है, जो मेमोरी यूनिट है ना, यही आपका क्या है, यहाँ से आपसे पूछा गया है। आगे की ओर बढ़ते हैं कि डॉट मैट्रिक्स और स्लिट फॉन्ट प्रिंटर किसके उदाहरण होते हैं, तो मेरे विद्यार्थियों आप सभी लोगों को याद रखना है, बार बार करवाए थे ना मैंने आपको, क्या करवाया था कि भाई जो है ये आपके इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर आते हैं, लेकिन इम्पैक्ट में भी अगर आपको पूछे तो कौन किसमें आते हैं, कैरेक्टर में आते हैं, है ना। ये बार बार मैंने बोला था। तो यानी कि यहाँ से जो आपको दिख रहा है ना कैरेक्टर प्रिंटर, यही आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर कोई भी चैनल आपको दूसरा आंसर बता रहा है तो भाई आप गलत हैं, क्योंकि इसका करेक्ट आंसर मैं अभी आपको विद प्रूफ के साथ में बताने वाला हूँ। तो यानी कि अब यहाँ से आपके देख लो कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। अब अपन आते हैं अपने प्रूफ पे, है ना। देखो सबसे पहला क्वेश्चन ये आपको कोई कोई अलग बता रहे होंगे, मुझे विद्यार्थियों की कमेंट मिली तब मैं प्रूफ लेके आया हूँ, नहीं तो विद्यार्थियों कोई प्रूफ लाने की कोई आवश्यकता नहीं है, सभी अपनी अपनी जगह पे सही है, है ना। आपको जो भी बता रहे हैं वो सारे भी अच्छे टीचर हैं, मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा हूँ, है ना, लेकिन आप विद्यार्थियों को केवल प्रूफ बता रहा हूँ कि क्वेश्चन कहाँ से बना है। अब देखो ये क्वेश्चन था कि Microsoft picture office picture manager क्या है, तो आपको बहुत सारे चैनल इस, इस वाले को बता रहे हैं, है ना, लेकिन ये होगा नहीं, आप खुद देखिएगा। जो है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सिक्स में आपको क्या दिख रहा है, ए, है ना, और ए ऑप्शन पे आपको मेरे विद्यार्थी क्या दिख रहा है, मूल तस्वीर प्रबंधक। और बार बार ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था, तो अब यकीन हो गया होगा क्या होगा करेक्ट आंसर। आगे की ओर बढ़ते हैं, प्रूफ लेके आया हूँ, है ना विद्यार्थियों। एक आपको क्या पूछा है, डॉट मैट्रिक्स से पूछा है। अब देखो यहाँ से इस लाइन को पढ़ना, एक मिनट रुकना, हाँ जी, इस लाइन को पढ़ना कि कैरेक्टर प्रिंटर के सबसे लोकप्रिय उदाहरण डॉट मैट्रिक्स और डेजी व्हील प्रिंटर होते हैं। आपसे क्वेश्चन क्या किया था, ये देखो, आपसे क्वेश्चन क्या किया था, डॉट मैट्रिक्स, पता चल गया क्या होगा, कैरेक्टर प्रिंटर। आगे की ओर बढ़ते हैं, हाँ जी, आगे मुझे एक और बताना था किसको, इंक प्रिंटर को, है ना, इंकजेट प्रिंटर को। तो यहाँ से आप याद रखना कि ये प्रिंटर क्या करता है, इंक की छोटी छोटी बूंदों का छिड़काव करता है। नहीं, इंक से रिलेटेड कौन सा है आपका, इंकजेट प्रिंटर ही है मेरे विद्यार्थियों। सभी जगह आपको इंक के कई रंगों की जरूरत होती है, ये सारी की सारी लाइनें आपको मिल जाएगी, तो यकीन हो चुका होगा। एक आप साटा का जो है, साटा का कंफ्यूजन आप सभी के दूर होना चाहिए। मैं स्लाइड को थोड़ा जूम कर रहा हूँ, आप सभी विद्यार्थी ध्यान दें। अब देखो जो साटा है ना, साटा का पूरा नाम क्या दिख रहा है, सीरियल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, है ना। तो यहाँ से आपको लगभग लगभग बातें क्लियर हो चुकी होगी मेरे विद्यार्थियों। हाँ, एक जो आपको बताना है, ये यही बताना था ना, ये वाला इंक जेट है ना, ये तो मैंने बता दिया। बाकी जो है एक यहाँ से, हाँ जो आपको पेटीएम वाला और ये क्वेश्चन पूछा है ना, आधे जो है आपको ड्रॉप बॉक्स बता रहे हैं मेरे विद्यार्थियों। ड्रॉप बॉक्स आपके क्लाउड स्टोरेज होता है। कौन सा क्वेश्चन मैं अभी आपको स्लाइड पे लेके जा रहा हूँ ना जल्दी से, नहीं तो मैं क्वेश्चन बोल के ही बता दूंगा, है ना। चलो कोई बात नहीं, मैं क्वेश्चन आपको बोल के बता दे रहा हूँ कि आप खुद देख लेना कि जो क्वेश्चन आया है ना, जिसमें पेटीएम आपका मैं करेक्ट आंसर मैंने बताया है, उसमें आप देखना कि स्पेलिंग जो आपको दिखेगी वॉलेट दिखेगी। क्या दिखेगी? वॉलेट दिखेगी। और वॉलेट के एग्जाम्पल ही आपके कौन कौन से होते हैं जो आपको बोल रहे हैं ना, वो मेरे विद्यार्थी ई वॉलेट के संदर्भ में बोल रहे हैं। और ई वॉलेट की स्पेलिंग ये होती है, स्पेलिंग की जो है इंग्लिश स्पेलिंग ही आपकी वैलिड मानी जाएगी। आपसे ई वॉलेट पूछा है तो मेरे विद्यार्थियों पर्स के बारे में पूछा है, इसीलिए बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रखना है। जो संध्या टीम की ओर से आपको आंसर बताए जा रहे हैं, सारे के सारे आपको क्वेश्चन है जो ऑफिशियल Answer key से देखने को मिलने वाले हैं। तो मेरे विद्यार्थियों अंत में कमेंट जरूर करना कि आपके इस बार कितने नंबर बन रहे हैं। मैं मानता हूं कि तीन से चार क्वेश्चन काफ़ी टफ थे, अगर उसको भी ईमानदारी से आप करते, आराम से करते, तो एक से दो तो राइट होने की संभावना थी थी।
और बाकी के जब आपके पास में 31 क्वेश्चन बचते हैं और 31 में से भी अगर मान के चलो कि कोई विद्यार्थी दो में गलती कर सकता था, तो मेरे फ्रेंड्स अगर दो क्वेश्चन आपके यहाँ से आ जाते ना तो कम से कम आपके 30 से इकतीस क्वेश्चन तो बनने ही थे, है ना। 30 से 31 क्वेश्चन तो बनने ही थे। बिल्कुल पेपर का लेवल इस बार जो है एग्जामिनर ने थोड़ा बूस्ट किया है, है ना। मैं मानता हूं कि इस बार लेवल थोड़ा अच्छा रखा है, बट इतना भी अच्छा नहीं था कि आपको घूम, मैंने बोला था ना कि पेपर आपको घुमाएगा लेकिन घूमने का नहीं, है ना। लेकिन कई सारे विद्यार्थी मैंने देखे भाई इस बार घूम गए, है ना। अब मुझे जिन जिन विद्यार्थियों को मैंने आपको मैराथन में भी नाम बोले थे, सुबह भी नाम बोले थे, वो लोग कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएं कि आपके इस बार कितने बन रहे हैं। आशा है, उम्मीद है आप काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस के साथ में होंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नेक्स्ट सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।